नमस्कार, मैं डॉक्टर संजय जैन, एसोसिएट प्रोफेसर, गणित विभाग, सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर में। आज अवकलन गणित पे मैं अपना अगला लेक्चर दे रहा हूँ। इससे पहले अवकलन गणित में हम काफ़ी लेक्चर दे चुके हैं चापकलन पर। लास्ट टर्न पर अपन ने चापकलन में जो महत्वपूर्ण बिंदु पादिक समीकरण को लिया था, उससे आगे अपन बात करते हैं। थोड़ा सा ब्रीफ पिछला ले रहा हूँ मैं। पादिक समीकरण P और R के बीच में रिलेशन ले होता है, उसको लेते हैं। आप पिछला लेक्चर मेरा देखेंगे, उसमें आपको ये सब चीज़ें बताई हुई है। इनको मेंशन किया हुआ है रेड लाइन और ब्लू लाइन को। P और R के रिलेशन को पैडल इक्वेशन कहते हैं। पिछले टर्म पे अपन ने ये कार्टेशियन सिस्टम में हो तब कैसे निकालते हैं पी और आर का रिलेशन, ये पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट में हो तब कैसे निकालते हैं, और ये पोलर कोऑर्डिनेट में हो तब कैसे निकालते हैं पी और आर का रिलेशन। ये सारी बातें हमने पिछले लेक्चर में की थी। आज हम इन पे बेस्ड न्यूमेरिकल ले रहे हैं और इनको प्रैक्टिकली कैसे निकालते हैं वो देख रहे हैं। पहला क्वेश्चन जो हम है कार्टेशियन सिस्टम पे ले रहे हैं। Find the pedal equation of the parabola y square equals to four a x plus a के लिए। Y और x में रिलेशन दिया हुआ है, इसका मतलब हमें रिलेशन कार्टेशियन सिस्टम के लिए निकालना है। क्या करते थे हम इसके लिए, y और x में दिया हुआ है तो पहला काम हम x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके d y by d x का ये वैल्यू निकाल लिया अपन ने, ठीक है। परवलय के किसी बिंदु से हम इस पर टेंजेंट की लेंथ डाल रहे हैं, समीकरण डाल रहे हैं। मान लिया वो बिंदु कोई बिंदु है पी एक्स वाई जिस पर हमने ये आ, इसकी समीकरण निकालते हैं। समीकरण में क्या होता है, capital Y minus small y is equal to d y by d x. D y by d x की वैल्यू यहाँ से हमने सब्स्टिट्यूट कर दी एक्स माइनस एक्स, ओके। ये मिल गया हमको टू ए एक्स, सॉल्व करने पे ये समीकरण मिल जाएगा जो इक्वेशन टू से रिप्रेजेंट हो रहा है। हमारा जो लंब की लंबाई होती है पी, वो क्या होती है, स्पर्श रेखा पे मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई। मूल बिंदु मतलब जीरो जीरो से, तो ये परपेंडिकुलर की लेंथ का फॉर्मूले को यूज कर रहे हैं हम, पी बराबर और जीरो जीरो से इसमें, तो कांस्टेंट टर्म आ जाएगी ऊपर की इसकी y square minus two a x upon under root में एक्स के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस वाई के कोफिशिएंट का स्क्वायर। तो यहाँ पे एक्स के कोफिशिएंट का स्क्वायर टू ए और वाई का माइनस वाई है, इनके स्क्वायर करके रख दिया। ये सब रख के हमने आ, समीकरण तीन के अंदर p बराबर निकाला है under root a into x plus two a. ये p बराबर हमारा x में रिलेशन आ गया। क्लियर।
एक फॉर्मूला कार्टेशियन के लिए जो हम लेते थे, हमने लिया था, हम जानते हैं आर बराबर क्या होता है, आर स्क्वायर बराबर x square plus y square. X square को एज it is रहने दिया, वाई स्क्वायर जो हमको गिवन है क्वेश्चन में, y square is equal to four a x plus a, तो यहाँ हमने वाई स्क्वायर की जगह four a x plus a रख दिया, ओके। और अब ये x square plus four a x plus four a square हो जाएगा, जो क्या हो गया एक्चुअल में एक्स प्लस टू ए का होल स्क्वायर हो गया। तो ये हो गया हमारा आर स्क्वायर बराबर एक्स प्लस टू ए का होल स्क्वायर, क्लियर। और एक्स प्लस टू ए हमने क्या निकाल रखा है, एक्स प्लस टू ए बराबर हमने आर को निकाल रखा है। देखिए आप आर स्क्वायर बराबर एक्स प्लस टू ए दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेंगे तो एक्स प्लस टू ए बराबर क्या हो जाएगा आर. ये एक्स प्लस टू ए बराबर जो आर हुआ, ये हम समीकरण तीन में रखते हैं तो हमें क्या मिलेगा, पी बराबर अंडर रूट ए आर। और अगर हम अंडर रूट हटाना चाहेंगे तो हमें क्या हो जाएगा, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो P square is equal to A R. और ये क्या हो गया, पी से आर में रिलेशन आ गया, इसमें एक्स और वाई नहीं है, इसलिए ये क्या बन गया हमारा pedal equation. P pedal equation क्या था, पी और आर में रिलेशन लाइए विदाउट वेरिएबल, तो P square is equal to A R, ये रिलेशन हमारा हो गया पेडल इक्वेशन इस Cartesian curve y square is equal to four a x plus a के लिए, क्लियर। तीन चीज़ें कार्टेशियन में ध्यान रखनी है आपको, टेंजेंट का इक्वेशन निकालना है, ओरिजिन से डालना है, एक आर स्क्वायर बराबर x square plus y square होता है, तो इन तीनों चीज़ों से गिवन से, आर से और टेंजेंट की इक्वेशन से आपस में एक्स और वाई दो वेरिएबल को एलिमिनेट करके पी और आर में रिलेशन लाना होता है। तो ये हमारा हो गया इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम ले रहे हैं पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट के लिए। पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट क्या होता है, एक्स और वाई किससे जुड़े हुए होते हैं, किसी एक वेरिएबल से, यहाँ टी से जुड़े हुए हैं। आपको दिया हुआ है एक्स बराबर a cos cube t, y बराबर ए साइन क्यूब टी। तो एक्स और वाई किसमें दे रखे हैं, टी में दे रखे हैं, और एक्स और वाई टी में दे रखे हैं तो हम d y by d x कैसे निकाल सकते हैं, d y by d t upon d x upon d t. और ये हमने निकाल रखे हैं, डिफ्रेंशिएशन आप पढ़ के आए हुए पहले, वही हमने किया और इसमें वैल्यू रखा तो d y by d t आ गया हमारे पास माइनस टेन टी समीकरण एक से, ओके। दूसरा है जो बिंदु हमको दे रखे हैं क्वेश्चन में, क्वेश्चन में बिंदु दे रखे हैं हमें एक्स और वाई सेपरेट ही दे रखे हैं, ए कॉस क्यूब टी और ए साइन क्यूब टी से स्पर्श रेखा पे समीकरण डाला, वही स्पर्श रेखा की समीकरण निकाली हमने, और स्पर्श रेखा की जो समीकरण है उसका मूल बिंदु से हमने परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है, वो हम अभी पहले भी कर चुके हैं। इससे हमारे पास रिलेशन आ रहा है पी बराबर A sine t cos t. Okay, P बराबर A sine t cos t, ये हमारे काम आएगा आगे। ओके, और आर, आर स्क्वायर बराबर हम क्या जानते हैं, x square plus y square, पर एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर को हम ऊपर जो क्वेश्चन में दिया हुआ है एक्स और वाई टी में वो सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो आर स्क्वायर बराबर आ रहा है हमारे पास A square one minus three cos square t sine square t. Okay, और यहाँ से आप अब आप देखें आपके पास टर्म किस में आ रही है, कॉस टी साइन टी या साइन टी कॉस टी में, जो हमारे पास क्या है A sine t cos t किसके बराबर है, पी के बराबर। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, P by A is equal to sine t cos t आ जाएगा यहाँ से। ये हम इसमें सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, आर स्क्वायर बराबर A square one minus three और इसकी जगह sine cos t sine t की जगह पी बाई ए का होल स्क्वायर लिख देते हैं। ओके, इसको सेट करते हैं तो आर स्क्वायर बराबर A square minus three P square, ये रिलेशन हमारा पी और आर में आ गया, ठीक है, और थीटा एलिमिनेट हो गया। तो ये समीकरण हो गया हमारा पेडल इक्वेशन का पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट की टर्म में। क्लियर, टी एलिमिनेट हो गया यहाँ पे। चलिए, और अब जो हमारा लास्ट रह रहा है polar coordinate system. Polar coordinate system में हम क्या करते हैं, आ, हमें कर्व दिया हुआ है cardioid r equals to A one minus cos theta का पेडल इक्वेशन निकालना चाहते हैं। तो आर और थीटा में रिलेशन दे रखा तो D R by D theta निकाल लेंगे। यहाँ पे हमें एक, एक समीकरण और दिया हुआ होता है one upon P square is equal to one upon R square plus one by R four D R by D theta का होल स्क्वायर। ये हम पिछले लेक्चर में मैंने बताया कैसे आता है और हमने कैसे निकाला इसे, तो हम डायरेक्ट यूज कर सकते हैं we know that कह के। तो यहाँ पे D R by D theta की value A sine square theta हमने सब्स्टिट्यूट कर दी और उससे ये समीकरण बना। और यहाँ पे मैंने ये अंडरलाइन कर रखा ब्लू से, साइन स्क्वायर थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, one minus cos square theta, क्योंकि हमको किसमें टर्म दे रखी है वन माइनस कॉस थीटा में, तो साइन को हमने कॉस में बदल लिया। ओके, और वापस से इसको सॉल्व कर रहे हैं, one upon P square one by R square A square upon R square और ये, अ, आर की पावर फोर, वन का वन ही लिखा है और कॉस स्क्वायर थीटा। अब ये ऊपर मैंने, अ, ब्लू कलर से बना रखा है, हमको दिए हुए क्वेश्चन से आर इक्वल्स टू ए, अ, इसको सॉल्व करेंगे तो A minus A cos theta आएगा, कॉस थीटा बराबर हो जाएगा हमारा, अ, R minus, A minus R upon A, A को ए से भाग देंगे तो वन और माइनस आर बाई ए, तो कॉस थीटा की जगह हम लिख सकते हैं one minus R by A. तो ये यहाँ से जो कॉस स्क्वायर थीटा था इसकी जगह हम लिख देंगे one minus R by A का होल स्क्वायर। ओके, और अब इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास ये लास्ट, सेकंड लास्ट लाइन में जो टर्म आ रही है इसमें वन बाई आर स्क्वायर आता है, minus one by R square आता है, जो कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे को मिला है one by P square is equal to two A upon R cube. और इसको हम रेसिप्रोकेट करके रिलेशन ले सकते हैं।
R cube is equal to two A P square. तो ये आर पी और आर में रिलेशन आ गया पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए। तो हमने तीनों क्वेश्चन आज ये पोलर के लिए, ये कार्टेशियन के लिए और ये पोलर के लिए किए हैं। और एक क्वेश्चन इससे बहुत।